जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, हमारे चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें और पास में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें। दोस्तों, बात कर रहे हैं वृश्चिक राशि के अप्रैल 2021 राशिफल की। अप्रैल के महीने में कौन से ग्रह अपनी राशि परिवर्तन करेंगे और उसका आपके जीवन पर क्या प्रभाव पड़ेगा, इस वीडियो में बात करेंगे। दोस्तों, अप्रैल के महीने में पाँच बड़े ग्रह अपनी राशि परिवर्तन करने जा रहे हैं, जिनमें से एक अप्रैल की सुबह को बारह बजकर बावन मिनट पर बुध ग्रह अपनी राशि परिवर्तन करने वाले हैं। बुध ग्रह जातक की बुद्धि, रिश्ते नातों, शरीर में त्वचा रोग और लोगों के साथ हमारे संबंध कैसे हैं, इन सब चीज़ों को दर्शाता है। वृश्चिक राशि के जातकों को बुध के गोचर के दौरान किसी भी तरह के शेयर सट्टे से, गैर कानूनी कामों से बचकर रहना है, क्योंकि इस समय बुध देवता गोचर करते हुए आपके पांचवें भाव में प्रवेश करेंगे, जहां वो अपनी नीच राशि में स्थित रहेंगे। ऐसे में ये समय जो है शेयर बाजार और व्यापार से जुड़े लोगों के लिए बहुत ही कठिन रहेगा। हालांकि बुध ग्रह आपके आठवें और ग्यारहवें भाव के स्वामी हैं, तो यहाँ जो भी स्टूडेंट्स हैं उनके लिए समय बहुत बेहतरीन रहेगा। साथ ही 10 अप्रैल शनिवार की सुबह छः बजकर चौदह मिनट पर मंगल के स्वामित्व वाली मेष राशि में प्रवेश करेंगे शुक्रदेव, और शुक्रदेव 4 मई तक यहीं रहेंगे। दोस्तों, इस गोचर के दौरान शुक्रदेव आपकी राशि के छठे भाव में विराजमान रहेंगे। शुक्र खर्चों को दर्शाता है और बारहवें भाव पर घर और शादी को। तो इस समय शुक्र आपके व्यवसाय के लिहाज से कठिन साबित होगा, क्योंकि इस समय अवधि में आपके दुश्मन भी बढ़ेंगे और आय की संभावना भी कम रहेगी। इसके अलावा शादीशुदा जिंदगी में मतभेद और झगड़े होने की संभावना है। 14 अप्रैल बुधवार के दिन सुबह एक बजकर सोलह मिनट पर मिथुन राशि में गोचर कर जाएंगे मंगल। मंगल को साहस, पराक्रम, शौर्य का कारक माना गया है, भूमि भवन का कारक माना गया है और ये गोचर आपकी राशि के आठवें भाव में रहेगा। क्योंकि वृश्चिक राशि मंगल की राशि है और आठवें भाव में आपके अपने ग्रह का आना यहाँ आपके लिए कष्टदायी साबित होगा। कई बदलाव आपको अपने जीवन में देखने को मिलेंगे, शारीरिक समस्याएं होंगी, कार्यक्षेत्र में भी बाधाएं आएंगी, घर परिवार में भी मनमुटाव की स्थिति बनेगी। दोस्तों, 14 अप्रैल को सूर्य का गोचर भी हो रहा है, तो यहाँ मंगल और सूर्य की युति बनेगी। वृश्चिक राशि के लिए ये गोचर छठे भाव में होने जा रहा है, जो कि आपके लिए शुभ और लाभकारी साबित होगा। तो जहां मंगल आपको यहाँ परेशानी पैदा करने वाले रहेंगे, तो वहीं सूर्य आपको उबारने में मददगार साबित होंगे, लाभकारी साबित होंगे, उपलब्धियां भी मिलेंगी। मंगल और सूर्य की युति बनने से यहाँ वो सारी चीज़ें बैलेंस हो जाएंगी। अप्रैल महीने का जो आखिरी गोचर होगा वो पांचवा गोचर है बुध का मेष राशि में गोचर। बुध का ये गोचर आपकी राशि के छठे भाव में होगा, जो कि चुनौती और बाधा और रोगों का भाव होता है।
आपके लिए ये बुध आठवें और ग्यारहवें भाव के स्वामी हैं, इसलिए छठे भाव में बुध का ये गोचर आपके लिए मिश्रित परिणाम लेकर आया है। स्वास्थ्य थोड़ा सा नाजुक रहेगा, खर्चे भी बढ़ेंगे, लेकिन आमदनी भी ठीक ठाक रहेगी। लेकिन कार्यस्थल पर आपको बहस और तर्क वितर्क करने से बचना है। आपकी लड़ाई का फ़ायदा आपके दुश्मन उठाएँगे और आपके ऊपर हावी होने की कोशिश करेंगे, आपकी छवि को बिगाड़ने की कोशिश करेंगे और जो आपके लिए लाभ के अवसर प्राप्त हुए हैं उन्हें भी आपसे छीन लेंगे। तो दोस्तों, ऐसी ही और अधिक जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दें। धन्यवाद।